मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर मुख्यमंत्री आवास देहरादून में उनके चित्र पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। मुख्यमंत्री ने कहा कि आज़ाद हिंद फौज के नेतृत्वकर्ता भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के महानायक नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्र की स्वाधीनता के लिए अपना जीवन समर्पित किया। पुलिस मुख्यालय देहरादून की ओर से गणतंत्र दिवस दो हज़ार चौबीस के अवसर पर सेवा के आधार पर पुलिस अधिकारियों कर्मचारियों को सम्मानित किया जाएगा। इसके तहत राज्यपाल उत्कृष्ट सेवा पदक, उत्कृष्ट सेवा सम्मान चिन्ह एवं सराहनीय सेवा सम्मान चिन्ह प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी वी शनमुगम ने सोमवार को प्रेस वार्ता कर राज्य में मतदाताओं की संख्या को लेकर जानकारी दी।
भी डेटा दिया है। इनमें से सबसे महत्वपूर्ण अठारह टू उन्नीस इयर्स है। इसको हम लोग एक lakh twenty nine thousand sixty two है। सो हमारा एस एस आर के दौरान टोटल एडिशन हुई थी two lakh fifty seven thousand nine hundred and thirty two thirty three. Total deletion है एक lakh fifty eight thousand eleven. इनमें से डिलीशन का कारण बताया है तेरह हजार हंड्रेड डेथ के कारण से डिलीट किया गया है। शिफ्टेड के कारण एक लाख अठारह हजार सेवेंटी थ्री, रिपीटर और मल्टीपल एंट्रीज के कारण twenty six thousand eight hundred and thirty eight.
नई पीढ़ी को बर्फ और बर्फानी खेलों के प्रति रुचि पैदा कर आकर्षित करने के साथ साथ पर्यावरण और बर्फ दोनों को सुरक्षित रखने के उद्देश्य को लेकर uttarakhand की विंटर डेस्टिनेशन औली में वर्ल्ड स्नो डे का तेरहवां संस्करण धूमधाम के साथ मनाया गया। मसूरी में पुलिस टीम पर हुए हमले की घटना में प्रथम दृष्टया लापरवाही परिलक्षित होने पर एस एस पी देहरादून द्वारा दो चौकी प्रभारियों को निलंबित किया गया।
अयोध्या में भगवान श्री राम का मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव के गवाह बने सीमांत जनपद उत्तरकाशी, जहां से भगवान श्री राम का इतिहास भी जुड़ा हुआ है। स्कंद पुराण के केदारखंड नामक अध्याय में लिखा है कि भगवान श्री राम द्वारा हनुमान जी को अमरता का वरदान मिलने के बाद हनुमान जी ने कुछ समय तक वाराणसी में ध्यान किया था, पर कलयुग का प्रथम चरण शुरू होने के बाद वह हिमालय की वादियों में तपस्या के लिए उत्तर की काशी, जिसे आज उत्तरकाशी के नाम से जाना जाता है, वहां अस्सी वरुणा एवं मां भगीरथी के तट पर उन्होंने भगवान श्री राम की तपस्या की थी। अयोध्या में श्री राम प्रभु के बाल रूप विग्रह के प्राण प्रतिष्ठा के शुभ अवसर पर श्री राम दरबार की झांकी निकालकर श्री रामोत्सव मनाया गया। इस अवसर पर क्षेत्र के सभी मंदिरों में विशेष पूजाओं का आयोजन किया गया और श्री राम भक्तों ने जगह-जगह भंडारे लगाकर प्रसाद वितरण किए।